दोस्तों अगर आप एक फ्रेशर अकाउंटेंट हो, यानी कि अकाउंट्स के फील्ड में आप बिल्कुल नए हो, तो ये आज की वीडियो स्पेशल आपके लिए, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Advance Income Tax के बारे में। जी हाँ दोस्तों, कि क्या होता है Advance Income Tax और किसको जमा करवाना जरूरी होता है Advance Income Tax, इसकी लास्ट डेट क्या रहती है, कितना परसेंट हमें Advance Income Tax जमा करवाना होता है। अगर आपका टीसीएस या फिर TDS ऑलरेडी डिटेक्ट हुआ हुआ है, यानी कि TDS आपका कटा हुआ है, तो वो क्या Advance Income Tax के अंदर एडजस्ट हो जाता है या नहीं होता। तो ये सारी बातें आज की इस वीडियो में हम आपके साथ प्रैक्टिकल शेयर करेंगे, तो वीडियो को मिस बिल्कुल भी मत करना, एंड तक जरूर देखना, तभी आपको सारी बातें अच्छी तरीके से समझ में आएगी। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मोहन सुथार और स्वागत आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। तो वीडियो की शुरुआत करें उससे पहले आपसे एक छोटा सा निवेदन भी है, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी आप जरूर हिट कर लेना, क्योंकि आगे भी आपको इस चैनल पर इनकम टैक्स से रिलेटेड और Tally Prime software, busy software से रिलेटेड नई नई वीडियो लगातार मिलती रहेगी। और आज की वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना। तो दोस्तों सबसे पहले हम फर्स्ट पॉइंट पर डिस्कस करते हैं भी Advance Income Tax है क्या। तो दोस्तों जो अभी हमारा करंट फाइनेंशियल ईयर जो चल रहा है, तो इस साल के अंदर हम कितना टैक्स जमा करवाएंगे, यानी कि कितना टैक्स हम जमा करवाएंगे, उसको हमने इसी करंट फाइनेंशियल ईयर के दौरान अगर हम जमा करवा देते हैं तो वो हमारा Advance Income Tax होता है। यानी कि इतना टैक्स हमारा बनेगा और हमने उसको इसी साल में ही जमा करवा दिया, तो हमने एक तरीके से गवर्नमेंट को एडवांस टैक्स दे दिया। अगर हम इसको फाइनेंशियल ईयर के बाद में जमा करवाते हैं, जैसे कि हमारा 31 मार्च 2023 को ये फाइनेंशियल ईयर हमारा खत्म होगा, तो हम अप्रैल के अंदर इसका मतलब फाइनेंशियल ईयर 22-23 का अगर हम टैक्स जमा करवाते हैं तो हमारा असेसमेंट के अंदर चला जाता है, वो हमारा Advance Income Tax नहीं माना जाता। एडवांस टैक्स का मतलब आपने इसी साल का टैक्स है, इसी साल में ही जमा करवा दिया। तो सबसे पहला पॉइंट हमारा क्लियर हो चुका है, यानी कि प्रेजेंट फाइनेंशियल ईयर का जो टैक्स इसी साल के अंदर ही, प्रेजेंट फाइनेंशियल ईयर के अंदर ही डिपॉजिट करवा देना Advance Income Tax है। अब हम दो नंबर पॉइंट पे चलते हैं भी ये एडवांस टैक्स जो है किसको जमा करवाना जरूरी है। तो दोस्तों कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसका टैक्स दस हजार रुपये से ज्यादा का बनता है तो उसको Advance Income Tax जमा करवाना जरूरी होता है करंट फाइनेंशियल ईयर के दौरान। अगर दस हजार से कम है तो आपको एडवांस टैक्स जमा करवाने की जरूरत नहीं है, करवा सकते हो, ऐसी कोई पाबंदी भी नहीं है। ठीक है, अब हम तीन नंबर पॉइंट पे डिस्कस करते हैं भी हम किस बेस पे मानेंगे भी हमारी इनकम कितनी होएगी, यानी कि हम कितना एडवांस टैक्स मतलब कितना टैक्स हम इस साल का भरने वाले हैं, तो इसकी कैलकुलेशन हम किस आधार पर करते हैं, ये सबसे बड़ा कंफ्यूजन रहता है एक अकाउंटेंट के माइंड में। तो दोस्तों अब जैसा कि हमारा फाइनेंशियल ईयर चल रहा है 2022-23, यानी कि अगर हम असेसमेंट ईयर की बात करें तो 2023-24। अब मान लीजिए इसका जो बेस है दोस्तों वो जस्ट लास्ट ईयर का बेस है जो वो माना जाता है।
अब बात करें लास्ट ईयर की, यानी कि जो हमारा फाइनेंशियल ईयर था 21-22 का, 1 अप्रैल 21 से लेके 31 मार्च 22 में, तो उसके अंदर मान लीजिए हमने पूरे साल के दौरान 4 लाख रुपए का इनकम टैक्स गवर्नमेंट को दिया था। तो अब बात आएगी इस साल की, भी गवर्नमेंट कहेगी अगर आपने लास्ट ईयर 4 लाख रुपए का टैक्स दिया था तो हो सकता है आप इस साल 4 लाख से ज्यादा का टैक्स हमें चुकाओगे। गवर्नमेंट का ये मानना है भी अगर आप बिजनेस की ग्रोथ करोगे तो आपकी इनकम भी बढ़ेगी, इनकम बढ़ेगी तो आपका इनकम टैक्स भी बढ़ेगा। तो अब मान लीजिए आपकी इनकम के अंदर 5% की, 10% की, 15% की जितनी भी आपकी ग्रोथ होगी तो हमारा लास्ट ईयर के अकॉर्डिंग हमारा बेस है जो माना जाता है। तो मान लीजिए जैसा कि हमने यहाँ पे फॉर एग्जांपल लिया है कि लास्ट ईयर हमारा 4 लाख रुपए का हमने इनकम टैक्स पे किया। ये हमने इनकम टैक्स की बात कर रहे हैं, ये कोई टैक्सेबल इनकम की बात नहीं कर रहे, ठीक है। तो अभी हमारा आ जाएगा करंट ईयर का, यानी कि जो हमारा अभी असेसमेंट ईयर 23-24 यानी कि फाइनेंशियल ईयर 22-23 जो चल रहा है उसके अंदर हम कितना टैक्स जमा करवा सकते हैं, एक एस्टिमेटेड आइडिया है। ये 100% कोई एक्यूरेट हो ये कोई जरूरी भी नहीं है। अब मान लीजिए हमने ये कह दिया भी इस साल हम गवर्नमेंट को 4,25,000 रुपए का टैक्स देने की संभावना है, ठीक है। अब बात आ जाएगी 4,25,000 रुपए का टैक्स हम इस साल में चुकाएंगे। तो अब हमारी ये लाइबिलिटी बनती है भी हम इस 4,25,000 को साल के अंदर 4 बार हमें जमा करवाना पड़ेगा अलग-अलग इंस्टॉलमेंट में। तो इस 4,25,000 रुपए की पहली इंस्टॉलमेंट हमारी कब आ जाएगी? फर्स्ट क्वार्टर की, यानी कि अप्रैल से जून तक जो हमारा फर्स्ट क्वार्टर है उसकी 15 जून तक। तो ये हमें इस 4,25,000 रुपए का 15% हमें एडवांस टैक्स जमा करवा देना पड़ेगा, ठीक है। तो हम बात करते हैं भी 4,25,000 रुपए का 15% टैक्स बनेगा कितना। तो हम अगर कैलकुलेशन करें 4,25,000 इंटू 15%, तो कहने का मतलब 63,750 रुपये हमें 15 जून तक हमें जमा करवाने जरूरी है। अब उसके बाद बाहर आएगी 15 सितंबर की, यानी कि सेकंड क्वार्टर की। तो ये सेकंड क्वार्टर यानी कि सितंबर को खत्म होगा, तो ये 15 सितंबर तक हमें 45% का जो टैक्स हमारा जमा हो जाना चाहिए। अब ये नहीं भी हम इस अमाउंट का 45% और जमा कराएंगे, और जमा करवाने का मतलब नहीं है 45% तक का टैक्स जमा हो जाना चाहिए, जिसके अंदर अपने 15% का तो ऑलरेडी करवा दिया, तो पीछे हमारा कितना बच गया 30%। तो हम इस रकम का अब 30% हमारी सेकंड इंस्टॉलमेंट आ रही है, तो हम इसका करेंगे इंटू 30%, यानी कि कुल मिला के अगर दोनों की बात करें तो ये 45% हमारा टैक्स यहाँ तक 1,91,000 रुपये जमा हो चुका है। अब उसके बाद में आएगी हमारी ये थर्ड इंस्टॉलमेंट, तो यानी कि ये थर्ड इंस्टॉलमेंट हमारी 15 दिसंबर को आएगी और इस 15 दिसंबर तक इस चार लाख पच्चीस हज़ार रुपये के टैक्स का पिचहत्तर परसेंट तक का टैक्स आपका जमा हो जाना चाहिए। तो अब हम ऑलरेडी जमा करवा कितने चुके हैं, पैंतालीस, यानी कि हमने पंद्रह और तीस, यानी कि पैंतालीस परसेंट हमने पंद्रह सितंबर तक जमा करवा दिया और पंद्रह दिसंबर तक हमें पिचहत्तर परसेंट है जो टैक्स जमा करवाना है। तो हमने पिचहत्तर में से साठ परसेंट है जो हमारा हम ऑलरेडी जमा करवा चुके हैं, पैंतालीस परसेंट ऑलरेडी जमा करवा चुके हैं। तो अब इसका मतलब हमारा टैक्स कितना बचेगा पीछे, तीस परसेंट। यानी कि अगर हम बात करें भी पिचहत्तर में से हमने तीस परसेंट है जो टैक्स है वो पैंतालीस परसेंट टैक्स ऑलरेडी जमा करवा दिए। तो अब हमारा तीस परसेंट टैक्स और हमें जमा करवाना है, किस रकम का, चार लाख पच्चीस हज़ार रुपये का। तो हम चार लाख पच्चीस हज़ार इंटू तीस परसेंट, तो यानी कि एक लाख सत्ताईस हज़ार रुपये पाँच सौ आपकी तीसरी किस्त आ जाएगी, थर्ड इंस्टॉलमेंट आ जाएगी। अब हम बात कर दें चौथी किस्त की जो आती है हमेशा पंद्रह मार्च को। अब गवर्नमेंट का मानना है यहाँ तक आपका हंड्रेड परसेंट टैक्स है जो जमा हो जाना चाहिए, कितना, चार लाख पच्चीस हजार। लेकिन एडवांस टैक्स गवर्नमेंट कब मांग रही है हमारे से, पंद्रह मार्च को। फाइनेंशियल ईयर एंड कब होगा, इकतीस मार्च को। तो यानी कि जो आगे पंद्रह मार्च, पंद्रह दिन हमारे और आगे रह गए, उसका भी टैक्स हमें इस पंद्रह तारीख तक कोई जमा करा देना है। लेकिन अब हमें पता कैसे चलेगा कि आगे वाले पंद्रह दिनों के अंदर हमारी कितनी इनकम बिजनेस की और होने वाली है। तो अब यहाँ पर ये एक आपका प्रोजेक्टेड आइडिया रहेगा। अभी ये कोई जरूरी नहीं है अभी हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट ही आपको जमा कराना है, तो लेकिन एज पर आपने जो प्रोजेक्ट आइडिया लेके चला था टैक्स जमा करवाने का, तो उसी हिसाब से गवर्नमेंट कह रही है भी आप हमें साल के दौरान चार किस्तों के अंदर अपना पूरा टैक्स है जो जमा करवा दीजिए। अब क्या होगा, अगर आपका टैक्स थोड़ा कम भी हो सकता है, कुछ थोड़ा टैक्स ज़्यादा भी हो सकता है। तो हम बात करेंगे भी अब हमारी चौथी इंस्टॉलमेंट अब कितनी आएगी। तो कहने का मतलब अब यहाँ तक हमने कितना टैक्स जमा करा दिया, तो सबसे पहले हमने पंद्रह परसेंट जमा कराया, उसके बाद में यहाँ पर तीस परसेंट हमने जमा करा दिया और यहाँ पर फिर हमने तीस परसेंट जमा करा दिया। तो यानी कि पंद्रह, फिर हमने तीस और उसके बाद में फिर तीस, तो यानी कि पिचहत्तर परसेंट हमने टैक्स है जो जमा करवा दिया। अब बात आएगी पीछे कितना बच गया, पच्चीस परसेंट। तो अब इस रकम का आपको पच्चीस परसेंट रकम का टैक्स और जमा करवाना है। तो हम इस रकम का पच्चीस परसेंट की वैल्यू निकालते हैं, पच्चीस परसेंट। तो ये हमारी जो चौथी किस्त आएगी वो एक लाख छः हज़ार दो सौ पचास की आएगी। तो अगर हम इन चारों का टोटल करें तो ये चारों का टोटल आपका चार लाख पच्चीस हज़ार रुपये बन चुका है। यानी कि आपने आइडिया लिया था चार लाख पच्चीस हज़ार रुपये हमारा हो सकता है, ये कम भी हो सकता है ज़्यादा हो सकता है, ये एस्टिमेटेड आइडिया होता है। तो ये चार लाख पच्चीस हज़ार रुपये का आपका पूरा इस तरीके से चार इंस्टॉलमेंट के अंदर क्लियर हो जाता है। अब हम बात करते हैं भी अगर आपका कोई टैक्स एडवांस के अंदर कटा हुआ है, जैसा कि कोई टीसीएस के रूप में या कोई TDS के रूप में, तो वो क्या एडवांस आपका एडजस्ट हो जाएगा। मान लीजिए आपका जो फर्स्ट क्वार्टर है अप्रैल से लेके जून तक का, इसके अंदर आपका मान लीजिए आठ हज़ार रुपये का टैक्स है जो कटा हुआ है। आगे वाले मंथ के अंदर आपका दस हज़ार रुपये का कोई टैक्स कट गया, फिर आपका पंद्रह हज़ार रुपये का कोई टैक्स है वो कटा हुआ है, फिर आपका अठारह हज़ार रुपये का टैक्स कट चुका है। यानी कि हम कह सकते हैं भी आपका इक्यावन हज़ार रुपये टैक्स TDS या फिर टीसीएस के रूप में ऑलरेडी कट चुका है। तो अगर हम बात करें पहली इंस्टॉलमेंट की, तो आपको फिर पहली इंस्टॉलमेंट कितनी जमा करवानी है, तो पहली इंस्टॉलमेंट आपकी बनती कितनी थी, तिरसठ हज़ार सात सौ पचास। अब इसमें आठ हज़ार रुपये का ऑलरेडी आपने जमा करवा दिया TDS के रूप में। अब TDS भी हमारा एक तरीके का Advance income tax ही है। तो अब आपको जो पहली इंस्टॉलमेंट ऑनलाइन जो डिपॉजिट करवानी है वो तिरसठ हज़ार सात सौ पचास ने जमा करवा के पिचपन हज़ार सात सौ पचास रुपये आपको जमा करवाने हैं। तो इसी तरीके से अगर हम इनकी कैलकुलेशन करें सभी की, तो ये कैलकुलेशन आपकी कुछ इस तरीके से रहेगी कि जो आपका एक लाख सत्ताईस हज़ार पाँच सौ का जो टैक्स बनता था इंस्टॉलमेंट आपकी, वो दस हज़ार रुपये का आपका TDS कट चुका है। तो अब आपको एक लाख सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये ऑनलाइन चलान आपको डिपॉजिट कराना है। इसी तरीके से इस एक लाख सत्ताईस हज़ार पाँच सौ का आपको एक लाख बारह हज़ार पाँच सौ आपको जमा कराना है। इस एक लाख छः हज़ार दो सौ पचास का आपको अठारह हज़ार आपका टैक्स कट चुका है ऑलरेडी, तो अट्ठासी दो सौ पचास रुपये आपको ऑनलाइन डिपॉजिट करवाने हैं। तो यानी कि कहने का मतलब हम कह सकते हैं कि इस चार लाख पच्चीस हज़ार के अंदर आपने इक्यावन हज़ार रुपये आपका टोटल TDS या टीसीएस के रूप में ऑलरेडी कट चुका है। तो अगर हम इसमें से माइनस करेंगे तो जो बकाया आपका अमाउंट बचेगा वो तीन लाख चौहत्तर हज़ार रुपये का बचेगा। तो ये आपको ऑनलाइन डिपॉजिट करवाना जरूरी होता है। तो दोस्तों इस तरीके से हम पूरे साल के अंदर एक एस्टिमेटेड हमारा इनकम टैक्स कितना बनेगा उसको चार इंस्टॉलमेंट के अंदर इस तरीके से डिवाइड करके और हमें Advance income tax है जो जमा करवाना होता है। अब Advance income tax जमा करवाने का जो हमें बेनिफिट मिलता है वो हमारा जो बकाया अगर कोई रह गया तो उसके ऊपर इंटरेस्ट का हमारा काफ़ी हद तक बचाव हो जाता है। कि अगर आपने पूरे साल के अंदर डिपॉजिट एडवांस टैक्स कम जमा कराया है, आपका प्रोजेक्टेड आइडिया सही नहीं था, तो उसके अकॉर्डिंग जितना डिफरेंस बच गया तो उसके अकॉर्डिंग गवर्नमेंट आपसे जितना आपने डिले किया उसका अठारह परसेंट के हिसाब से ब्याज भी कैलकुलेट उसके ऊपर लगता है। तो दोस्तों आज की Video अगर आपको पसंद आई, नॉलेजेबल लगी, तो प्लीज़ Video को जरूर लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा Video को आप शेयर भी जरूर करना।